आप लोगों का नए सत्र में प्रवेश एवं कब से आपकी शैक्षणिक कार्य प्रारंभ होगा, उस संबंध में एक शासनादेश आया है। इस शासनादेश के माध्यम से ये बताया गया है कि जो विद्यार्थी फर्स्ट ईयर में मतलब BA BSc first year में जो एडमिशन लेंगे वो कब से होंगे और आगे की जो Classes हैं सेकेंड ईयर थर्ड ईयर उनमें शैक्षणिक कार्य किस डेट से प्रारंभ होगा। तो आज का जो ये वीडियो है अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस नए शासनादेश में आपको जो ये लेटर दिख रहा होगा दिनांक 11 जुलाई 2020, इसमें प्रेषक मनोज कुमार विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन ने विभिन्न उच्च शिक्षा विभाग तथा कुल सचिव यानी जो विश्वविद्यालय में कुल सचिव होते हैं उनको एक लेटर ज्ञापित किया है, जिसके माध्यम से उन्होंने ये बताया है कि आगामी शैक्षणिक सत्र 2020-21 को प्रारंभ किया जाना एवं अध्ययन अध्यापन की गतिविधि तथा शैक्षणिक कैलेंडर का निर्धारण इस लेटर का मुख्य उद्देश्य है। इस लेटर में अनेक बातें कही गई हैं जिनका सारांश मैं आप लोगों को बता रहा हूँ और इसका पीडीएफ मेरे लिंक में है टेलीनार के, आप पूरा लेटर डाउनलोड करके उसको विधिवत पढ़ सकते हैं। इसमें ये बताया गया है कि जितने भी कुल सचिव हैं वो विश्वविद्यालय में जाके ई कंटेंट तैयार करें कि कैसे बच्चों को पढ़ाना है। इस संदर्भ में इकतीस सात दो हज़ार बीस तक जो शिक्षण संस्थाएं बंद हैं इसी के मध्य में ये सारे ई कंटेंट तैयार कर लेने हैं। अर्थात प्रारंभ में जो भी क्लासें होंगी वो ऑनलाइन ही होंगी। 45 डे का ये शेड्यूल होगा जिसमें आप लोगों को महाविद्यालय में नहीं जाना होगा, ऑनलाइन माध्यम से ही आप लोगों को पठन पाठन का कार्य कराया जाएगा। वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को एक अत्यंत महत्वपूर्ण सूचना बताऊंगा जो आप लोगों के सिलेबस से संबंधित होगी। इस चैनल पर आपको बीएससी, बीएड एवं डीएलएड से संबंधित सारा सिलेबस मिलेगा और कौन-कौन सी किताबें महत्वपूर्ण हैं उनके बारे में भी मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर दूंगा कि किन से आपको पढ़ना है। अगली स्लाइड जो आपके सामने दिखेगी उसमें पूरा विवरण दिया गया है कि कैसे आपका शैक्षणिक कार्य इस सत्र में प्रारंभ होगा। तो जो ये आपको स्लाइड दिख रही है इसमें दिया गया है कि 13 जुलाई 2020 से ई कंटेंट की तैयारी UNIVERSITY में जो भी वाइस चांसलर होंगे वो अपने का उनके अंदर जो कर्मचारी कार्य कर रहे होंगे उनसे कहेंगे कि ई कंटेंट तैयार करें। प्रथम वर्ष को छोड़ के अन्य कक्षाओं में ऑनलाइन शिक्षण कार्य जो शिक्षण कार्य होगा वो आपका 4 अगस्त से प्रारंभ हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ईयर मतलब न्यू एडमिशन होंगे इसलिए फर्स्ट ईयर को छोड़ के जो भी सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के स्टूडेंट होंगे उनका जो शैक्षणिक कार्य 4 अगस्त से प्रारंभ हो जाएगा। प्रथम वर्ष में प्रवेश की जो अंतिम तिथि है बहुत इंपॉर्टेंट 15 सितंबर 2020 रखी गई है।
स्नातक प्रथम वर्ष की कक्षाओं में शिक्षण कार्य प्रारंभ करने की तिथि एक अक्टूबर है, यानी कि जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन होंगे उनका शिक्षण कार्य एक अक्टूबर से प्रारंभ होगा। और स्नातकोत्तर प्रथम वर्ष की कक्षाओं में शिक्षण कार्य प्रारंभ करने की तिथि एक नवंबर है पीजी कोर्सेज के लिए। इसके बाद आपके एग्ज़ाम भी इसमें रखे गए, मिड टर्म, बैक पेपर, जो भी परीक्षाएं होंगी वो आपकी पाँच दिसंबर 2020 से हैं। तत्पश्चात स्नातकोत्तर प्रथम वर्ष विषम सेमेस्टर परीक्षाएं जो आपकी होंगी वो 15 मार्च 2021 से, स्नातकोत्तर की परीक्षाएं आपकी 1 मई से 15 जून, और जो आपके सम सेमेस्टर हैं इवन उनके मिड टर्म परीक्षाओं का जो कार्यक्रम है वो 30 अप्रैल 2021 से। कुल मिला के ये सारी सूचनाएं दी गई हैं। तो जो मुख्य बिंदु वो ये है कि जो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं उनकी कक्षाएं आप लोगों की जो हैं वे 4 अगस्त से प्रारंभ हो जाएंगी। सबसे महत्वपूर्ण बिंदु ये कि शुरुआत के जो 45 दिन होंगे वो ऑनलाइन के लिए रखा गया है, बच्चों को फिजिकली कॉलेज नहीं जाना है। 45 दिनों के बाद में फिर अगर कोरोना की परिस्थितियां सही रहेंगी तो विद्यालय में बच्चों को ग्रुप के अनुसार बुलाया जाएगा, जो कि ऐसा इस लेटर में लिखा है, ऊपर की लाइनों में दिया गया है। मैंने यहाँ पर मेन बिंदु दिखाए हैं आप लोगों को। तो जे ये जो लेटर था मुझे जैसे ही शासन के द्वारा प्राप्त हुआ मैंने आप लोगों को अपडेट कर दिया। अब आप लोग अपनी नेक्स्ट क्लास की पढ़ाई के लिए प्रिपेयर हो जाइए। जिन स्टूडेंट को थर्ड ईयर में पेपर होने हैं वो जैसे ही डेट आएगी, वैसे तो सितंबर माह में बताया गया, मैंने इसके पीछे वाले वीडियो में आप लोगों को बताया था, जैसे ही उसका कार्यक्रम आएगा आपको मैं सूचित कर दूंगा और उसकी तैयारी आप लोग करते रहिए। लेकिन जो न्यू एडमिशन हैं बच्चे जो प्रमोट किए गए हैं फर्स्ट ईयर वाले सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर वाले थर्ड ईयर में, वो लोग अपनी तैयारी प्रारंभ कर दें। उनका सिलेबस बहुत ही जल्दी इस पर मिल जाएगा और बायोलॉजी से रिलेटेड सारे आपको वीडियो धीरे-धीरे इस पर अपलोड होते रहेंगे, वो आपको मिलते रहेंगे। तो आशा है आप सभी लोग हेल्दी होंगे। मेरे इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.